Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉपिक के ऊपर जहां पर जब किसी आरोपी के ऊपर केस चल रहा होता है और कोर्ट में उसके खिलाफ सभी सबूत भी पेश कर दिए जाते हैं और ये भी पता चल जाता है कि आरोपी ने ही उस क्राइम को किया होगा, लेकिन सबूत होने के बावजूद भी एक मजिस्ट्रेट कब किसी आरोपी को सज़ा नहीं दे सकता। तो आज हम बात करने वाले हैं Crpc के सेक्शन 246 के बारे में। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब भी कोर्ट में किसी आरोपी के खिलाफ सुनवाई चल रही होती है, सभी एविडेंस उसके खिलाफ पेश किए जाते हैं। जब भी मजिस्ट्रेट को ऐसा लगे कि सुनवाई पूरी हो चुकी है, एविडेंस से साफ पता चलता है कि आरोपी ने ही क्राइम किया होगा, तब आरोपी को उसका आरोप पढ़कर सुनाया जाता है। इसके अलावा समझाया भी जाता है और उससे पूछा भी जाता है कि क्या ये क्राइम उसी ने किया है। तो इस तरह से कोर्ट के सामने दो नतीजे सामने आ सकते हैं। या तो आरोपी स्वीकार कर लेता है कि उसी ने वो क्राइम किया है, तो मजिस्ट्रेट उसके बयान को रिकॉर्ड कर लेता है और क्राइम के अनुसार ही हमारी IPC में जिन धाराओं के तहत जितनी सज़ा का प्रोविज़न है वो उसे सुना दिया जाता है। या फिर आरोपी क्राइम को एक्सेप्ट नहीं करता, यानी कि इनकार कर देता है, तो कोर्ट उसे अगली सुनवाई के लिए डेट दे देती है और कहती है कि अपनी बेगुनाही के पूरे पक्के सबूत पेश करें। अगर आरोपी कहता है कि जो भी एविडेंस या गवाह हैं उनको क्रॉस एग्जामिन करना है, तो वो उन्हें कोर्ट में दोबारा बुला सकता है। इसी के सब सेक्शन 6 के अंतर्गत गवाही के लिए ऐसे लोगों को बुलाने का प्रोविज़न किया गया है जिनका नाम गवाहों की लिस्ट में तो था, पर अभी तक उन्हें कोर्ट में गवाही के लिए पेश नहीं किया गया है। तो इस तरह से कोर्ट का पूरा प्रोसीजर किसी आरोपी को सज़ा देने के दौरान चलता है। अगर पक्के सबूत हैं तब भी कोर्ट मजबूर हो जाती है कि डायरेक्ट आरोपी को सज़ा नहीं सुना सकती, आरोपी को अपने बचाव का पूरा मौका दिया जाता है। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा Crpc के सेक्शन 246 के ऊपर। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।